So hello everyone, welcome back to digital journey support. दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि Hostinger Business Email को हम outlook के साथ किस तरीके से उसको कॉन्फ़िगर करके outlook एप्लीकेशन के अंदर अपने Business Email को यूज़ कर सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को बिना स्किप किए से लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि कोई सा भी स्टेप आपसे मिस ना हो। तो Business Email को किसी भी एप्लीकेशन के साथ इंटीग्रेट करने के लिए और उसे यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपने अपनी होस्टिंगर के अंदर अपने Business Email को सेटअप कर लेनी है, या अगर आपने किसी अनदर सर्विस प्रोवाइडर से अपनी Business Email को परचेज़ किया हुआ है तो वहाँ पे पहले आपने उसे सेटअप कर लेनी है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा Business Email setup है, तो हम इसको मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे और इसके ओवरव्यू को हम यहाँ पे ओपन कर लेंगे, डैशबोर्ड को ओपन कर लेंगे। ओके, तो ये हमारा हो गया Business Email। अब हमने इस Business Email को किसी अनदर एप्लीकेशन यानी कि outlook के साथ यूज़ करनी है। तो जैसे कि आपको पता है कि outlook वेब ब्राउज़र के अंदर आप इजीली अपनी Business Email को इंटीग्रेट करके यूज़ नहीं कर सकते। ये प्रोसेस थोड़ा टफ है, लेकिन अगर आप outlook एप्लीकेशन को अपने सिस्टम के ऊपर, चाहे आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो या मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हो, उसके ऊपर डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके अंदर आपको इंटीग्रेशन करने में आसानी होगी। तो सबसे पहले तो आपने अपने सिस्टम के ऊपर इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेनी है, outlook एप्लीकेशन को, चाहे आप कंप्यूटर यूज़ कर रहे हो या आप मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हो। उसके बाद आपने उस ऐप को ओपन कर लेनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे microsoft outlook को ओपन कर लेता हूँ। तो जैसे ही एप्लीकेशन यहाँ पे ओपन होगा, आपको यहाँ पे अकाउंट ऐड करनी है, जो अकाउंट आप इस एप्लीकेशन के अंदर यूज़ करना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पे अपने Business Email को यूज़ करनी है, तो हम अपने Business Email एड्रेस यहाँ पे फिल करेंगे। तो हम यहाँ से इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे, देन कंटिन्यू। देन आपने यहाँ पे चूज़ करनी है synchronize directly with I M A P. Okay, अब यहाँ पे आपने शो एडवांस सेटिंग्स, इसे आपने ओपन कर देनी है। यहाँ पे आपने I M A P password देनी है। अब ये I M A P password आपका क्या है, तो I M A P password आपका बाय डिफ़ॉल्ट जो आपकी email का पासवर्ड है वही पासवर्ड आपने यहाँ पे फिल करनी है। ओके, अब यहाँ I M A P incoming server, तो I M A P incoming server हमारा क्या है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे आनी है कनेक्ट ऐप्स एंड डिवाइसेस। तो यहाँ पे ये सारे कॉन्फ़िगरेशन के प्रोटोकॉल्स आपको मिल जाएंगे। हमारा I M A P यानी कि इनकमिंग सर्वर का होस्ट यानी कि इसका प्रोटोकॉल क्या है, नेम सर्वर, हमने इसे यहाँ से कॉपी करनी है, यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे हम पोर्ट चूज़ कर लेंगे, तो पोर्ट हमारा क्या है, 993। ओके, यहाँ पे पोर्ट हमारा ऑटोमेटिकली आ गया है 993। यहाँ पे use S S L to connect recommended है। ओके, उसके बाद से हमने यहाँ पे S M T P user name देनी है। तो अब ये S M T P user name by default जो आपका Business Email है वही यहाँ पे फिल कर देनी है। तो हम यहाँ से इसको कॉपी कर लेंगे, यहाँ पे पेस्ट करेंगे। अगेन हमने अपनी Business Email का पासवर्ड यहाँ पे S M T P password के अंदर भी फिल करनी है। यहाँ पे S M T P outgoing server हम यहाँ से कॉपी करेंगे, S M T P outgoing server copy, port हमारा है 465। यहाँ पे देख रहे हैं कि ऑटोमेटिकली ये सिंक्रोनाइज होके आ चुका है। तो हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे पोर्ट हमारा ऑलरेडी आ चुका है। देन हमने यहाँ पे ऐड अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करनी है। नेक्स्ट, यहाँ पे no I don't send optional data, accept, done, then personalize now, finish later. तो इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ईज़िली आप अपनी outlook एप्लीकेशन के अंदर अपने Business Email को ऐड कर सकते हैं। अब आप यहाँ से अपने Business Email को फुल्ली मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से आप email कंपोज कर सकते हैं, email रिसीव कर सकते हैं। सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली आपके outlook एप्लीकेशन के अंदर आ जाएंगी। तो अब जैसे ही आपका email outlook एप्लीकेशन के अंदर प्रॉपरली सेटअप हो जाए, आपने इसको एक बार चेक कर लेनी है। एक email आपको सेंड करनी है अपने दूसरे email के ऊपर और वहाँ से अगेन आपको एक email सेंड करनी है इस email के ऊपर, जिससे कि आपको प्रॉपरली पता चल जाए कि ये email प्रॉपरली outlook एप्लीकेशन के अंदर काम कर रहा है या नहीं। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपने सीख लिया होगा कि किस तरीके से आपने अपने Business Email को outlook एप्लीकेशन के अंदर कॉन्फ़िगर करनी है, सेटअप करनी है और उसे यूज़ करनी है। वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।